Hi guys welcome back to my channel. इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि अगर आपको स्मूथनिंग करवाए हुए one year से भी ज़्यादा हो चुका है तो उसके बाद आपको अपने बालों की care कैसे करनी है, क्योंकि स्मूथनिंग के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा डैमेज और रफ़ हो जाते हैं, हमारा हेयर फॉल काफ़ी ज़्यादा होना स्टार्ट हो जाता है। तो वीडियो का अंत तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो आप देख सकते हो मेरी कज़न सिस्टर को स्मूथनिंग करवाए हुए one year से भी ज़्यादा हो चुका है। उनके बाल काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग है बट थोड़े से उनके बाल थिन हो चुके हैं, क्योंकि स्मूथनिंग के बाद हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा झड़ते हैं। बट आप उनकी बालों की लेंथ देख सकते हैं, बालों की लेंथ काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। तो आज हम उनके ऑयलिंग करेंगे। स्मूथनिंग के जब one year हो जाता है उसके बाद भी आप ऑयलिंग कर सकते हैं, वन मंथ के बाद भी आप ऑयलिंग कर सकते हैं। हम मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर रहे हैं, आप कोई भी लाइट वेट ऑयल यूज़ कर सकते हैं, बट मुझे मस्टर्ड ऑयल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, क्योंकि फ्रेंड्स इसमें इतनी ज़्यादा अच्छी प्रॉपर्टीज़ होती हैं कि आपके बालों की थिकनेस को बढ़ाने के लिए, बालों को काफ़ी ज़्यादा हेल्थी रखने के लिए। तो अगर आपने स्मूथनिंग करवाई है, स्मूथनिंग के बाद भी आप मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। बालों की लेंथ पे और स्कैल्प पे आपको अच्छे से मसाज करनी है। तो आप देख सकते हो बिल्कुल अच्छे से स्कैल्प पे आपको मस्टर्ड ऑयल को लगा लेना है। आप चाहते हो इसे ओवरनाइट रख सकते हैं या दो घंटे दो घंटे के लिए अपने बालों पे रख सकते हैं। अगर आप इसे ओवरनाइट रखेंगे तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिलेगा। आप देख सकते हो पीछे की स्कैल्प पे भी आपको अच्छे से ऑयलिंग कर लेनी है। मस्टर्ड ऑयल इतना ज़रा अच्छा होता है बालों के लिए कि आपके बालों को जो भी आपका हेयर फॉल हो रहा होगा, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा टूट रहे होंगे, उसे काफ़ी हद तक कम करने में हेल्प करेगा। क्योंकि स्मूथनिंग वाले बालों पे फ्रेंड्स हम जितने भी अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करें, अच्छे से ऑयलिंग अपने बालों पे करें, उतनी देर तक हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्थी और स्ट्रेट रहेंगे। तो जब आपको one year हो जाए स्मूथनिंग के बाद, उसके बाद आप ब्रेड बना सकते हैं, जब पॉनीटेल कर सकते हैं, क्योंकि फ्रेंड्स one year के बाद हमारे जो बाल इतने ज़्यादा स्ट्रेट नहीं रहते, उसके बाद आप ऑयलिंग भी कर सकते हैं। वन मंथ के बाद भी आप ऑयलिंग कर सकते हैं। अच्छे से आपको बालों की लेंथ पे और स्कैल्प पे ऑयलिंग कर लेनी है। आप कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हैं जो आपको सूट करे, बट मुझे मस्टर्ड ऑयल काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, मेरी सिस्टर भी वो ही यूज़ करते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर किया है कि मैं भी मस्टर्ड ऑयल ही यूज़ करती हूँ। तो आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। स्मूथनिंग के बाद अपने बालों की care कैसे करनी है उसके रिलेटेड मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियो शेयर की है। तो अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट है कि स्मूथनिंग के बाद हम अपने बालों की care कैसे करें, कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करें, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मैं ज़रूर कोशिश करूँगी वो वाली वीडियो आपके लिए बनाने के लिए।
तो आप देख सकते हो ऑयलिंग के बाद आपको थोड़ी सी मसाज भी कर लेनी है कि जो ऑयल हो वो आपकी स्कैल्प पे, बालों की लेंथ पे अच्छे से पेनिट्रेट हो जाए, ऑब्जर्व हो जाए। तो आप देख सकते हो बिल्कुल हल्के हाथों से आपको मसाज करनी है, ज़्यादा रब नहीं करना। अगर आप ज़्यादा रब करेंगे तो आपका हेयर फॉल हो सकता है, आपके बाल थोड़े से टूट सकती हैं। तो आप देख सकते हो बालों की लेंथ में भी मैं अच्छे से ऑयलिंग कर रही हूँ, क्योंकि नीचे हमें स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम होती है, हमारे बाल काफ़ी ज़्यादा रफ़ होते हैं, हमारे बालों को काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेट किया जाता है, काफ़ी ज़्यादा केमिकल हमारे बालों पे यूज़ किया जाता है। उसके बाद बालों की अच्छे से केयर हमने करनी चाहिए, अच्छे प्रोडक्ट्स यूज़ करने चाहिए। स्मूथनिंग के बाद कौन से प्रोडक्ट्स यूज़ करें उसकी वीडियो भी मैंने आपके साथ शेयर की है, आप मेरे चैनल पे जाके देख सकते हैं। स्मूथनिंग के रिलेटेड मैंने काफ़ी ज़्यादा वीडियोज़ आपके साथ शेयर की है, तो आप देख सकते हो कि कौन से प्रोडक्ट्स आप यूज़ करें। तो अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगे, वीडियो को लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। तो फ्रेंड्स, मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye.